खबरों में बने रहने के लिए बेल आइकॉन दबाईए और ABP News को सब्सक्राइब कीज़ें वकाइदा सूचना मिली है कि ये सब कुछ आज हो सकता है खुफिया एजन्सियों के अलर्ट के मताविक धमाके में बाईक का अस्तमाल हो सकता है एतियात के तौर पर सुरक्षवलों के दस्तिकी मुवमेंट पर आज के लिए रोक लगा दी गई है इंटरनेट सेवा पर रोक लगा दी गई है मुबाइल्स पर भी खास तौर पर यहां पर रोक लगा दी गई है आपको याद दिला दे इसी साल 14 फरवरी को जब मुकश्मी रहाये पर पुलवामा में जैशिम मुहमबत के आतंकियों ने विस्पोटक से भरी एक कार को CRPS के कॉनवोई से टकरा दिया था हमले में 40 से ज़्यादा जवान शहीद हुए थे अब इस तरह का एक और अलर्ट आज के लिए जारी हुआ है और ये अलर्ट इस तरह का है कि जगा वही होगी और तरीका भी कुछ-कुछ वही होगा बस फर्क ये होगा कि आज का जो अलर्ट है उस पे 22 के इस्तमाल की बात कही गई है अलर्ट में क्या कहा गया है समझे जमू कश्मीर में जमू श्रीनगर हाईवे परातंकी हमले की आशंका खास तोर पर आज के लिए कही गई है कड़ी देवस्था यहाँ पर सुरक्षा की कर दी गई है खास तोर पर मुबाइल इंटरेट सेवाओं पर रोक लगा दी गई है सुभा साथ से आट बजे के बीच हमले की आशंका थी खालकी रहात की बात यह कि यह वक्त तो निकल गया है लेकिन फिर भी पूरा दिन बहुत ही महतपूर हो जाता है धमाके के लिए बाइक का अस्तमाल हो सकता है याद कीजिए पुलवामा अटाक जब हुआ था तो गाड़ी का अस्तमाल हुआ था हाईवे पर सुरक्षा बलों के मुव्मेंट पर खास तोर पर निर्देश दिये गए है कि इस मुव्मेंट को रोक दिया जाए आज के लिए सुरक्षा बलों पर एक बार फिर से आतंकियों की नजर है इसलिए खास तोर पर आज यह एहतियात बरती गई है हर लिहास से वेहत महत्पूर्ण क्योंकि अभी कुछ दिन बाद यहां मतदान होना है अपडेट लेंगे हमारे समफादाता आसिफ कोरेशी से आसिफ सबसे पहले ये बताईए कि इतना स्पेसिफिक ये अलर्ट है कि ये जानना बहुत जरूरी है कि क्या हैतियात बढ़ते जा रहे है कुमकुम देखे ये अलर्ट जारी करते हैं समय सुरक्षा बलूं की जो रन्नीती थी वो उस मूमेंट को बचाने की थी जो इलेक्शन की वज़े से हो रही है बतातू कि 18 तारीख को स्री नगर बरगाम में चुनाव होने हैं और इसी के चलके जो बागी जगू से खास्तोर पर उत्तेरी कश्मीर में जो ताइनाती थी सुरक्षा बलूं की उसको स्री नगर बरगाम और गांडर्वल फिस्ट करना था इसी के चलके ये अलर्ट जारी किया गया था सुपह सवेरे ही ये मुमत शुरू हुई थी और तक्रीबन 9 बज़े तक उन सभी सुरक्षा बलूं को सुरक्षत उन खिकानों पर पोचा दिया गया है जहां पे उनकी ड्यूटी लगनी है अलेक्शन पे चलके इसी को निशाना बना सकते हैं इस तरीके का अलर्ट आया था जिसके चलके ना सिर्फ हाइवे पर अपरिक सुरक्षा बरादी गई थी लेकिं साथ-साथ इंटरनेट से वाई भी बंच करती जई तक्कि और इसी विए बिल्कुल मैं चाती हूँ आसफ आप लगातार हमारे साथ बने रहें और दर्शको को भी ये जानकारी हम दे दे कि आसफ हमारे साथ लाइफ जुडते लेकिन क्योंकि जैसा कि हमने आपको बताया कि उस पूरे लाके में इंटरनेट सेवाओं पर रोक है इसलिए आसफ लाइफ हमारे साथ नहीं जुड़े लेकिन फोन पर लगातार आसफ से आगे भी हम जानकारी लेंगे लेकिन इन सब की भी जिस हाइवे की हम बात कर रहे हैं जम्मू श्रीनगर हाइवे वहाँ हमारे एक और समबात दाता मौजूद है अजय बाचलू सीधा अजय बाचलू के पास लाइव हम आपको लिये चलते हैं अजय आप उसी श्रीनगर जम्मू श्रीनगर हाइवे पर मौजूद है इससे पहरे एक फिदाइन हमला नाकाम हो चुका है उससे पहले पुलवामा हमला और आज का इतना स्पेसिफिक अलर्ट आपके पास क्या अपडेट है सबसे पहले ये बताईए देखे कुमकुम जो अलर्ट है वो काफी स्पैस्ट है जिसमें ये कहा गया है कि आज सुबा आट बजे से लेकर नो बजे तक एक हमला हो सकता और हमले में मोटर साइकल के इस्तिमाल की बात की गई है दरसल कुमकुम समझने वाली बात ये है बीपी न्यूज को सुत्रों से ये लगातार पता चल रहा है कि जिस तरह से दो बार एक बार पुलवामा का जो हमला हुआ और एक बार उसके बाद बानी हाल में जो हमला करने आतंग किया थे दोनों हमलों में कार का इस्तिमाल किया गया था किलो मीटर का हाइवे है और इस 300 किलो मीटर के हाइवे पर कहीं ऐसी लेंज और बाइलेंज है यानि की छोटी छोटी गलियां है जहां से शायद कार निकालना मुमकिन ना हो तो इसी के चलते वहां पर जो है मोटर साइकल को आराम से निकाला जा सकता और मोटर साइकल एक ऐसी सवारी है आम आदमी की सवारी है जिस पर जनरली शक नहीं जाता है तो शायद यही एक बड़ी वजा है जिसके बाद अब सुरक्षा बलों को अलर्ट कर दिया गया है अगर जम्मू के तीन जिलों की बात करूँ जो नाशनल हाइवे से लगते हैं जिनमें जम्मू जिला आता है जिनमें ओदंपूर जिला आता है खास तोर पर जिसमें रांबन जिला आता है इन तीनु जिलों में जो सुरक्षा बल जिनको डिप्लाई किया गया था हाइवे की सुरक्षा के लिए जिसमें CRPF, CISF और ITBP आती है, इसके साथ इन इलाकों के जो SHOs हैं, जो Station House Officers हैं, ठानेदार हैं, उनको भी ये कहा गया है कि जो उनके पास नफरी है, जो उनके पास तैनाती है, उस तैनाती को वो हाईवे पर लगा दें और हर एक मुवमेंट पर, चाहे वो मोटर साइकल्स की मुवमेंट हो, चाहे बाहनू की मुवमेंट हो, चाहे गाडियों की इस highway पर वहाँ पे general input दिया गया है और सुरक्षा बलों को alert पर रखा गया है कुमकुम हमला नाकाम हुआ इस लिहाज से क्योंकि मतदान वहाँ भी बहुत जल्द होना है तो अगर हम सुरक्षा के लिहाज से कश्मीर की बात करें तो जम्मू के जिंजलों के आपने बात की वो भी बहुत ही महत्पून है देखे अगर मैं अपने कैमरा मेंन से कहूंगा मैं इस समय उसी नाशनल हाइवे पर हूँ जो जम्मू से श्रीनेगर को जोड़ता है या जम्मू कश्मीर को पूरे देश बर से जोड़ता है मेरे पीछे जो आप highway देख रहे हैं ये national highway है जो जम्मू से शिनेगर को जोड़ता और लगाता और इसी तरह की moment इस highway पर होती है इस highway पर नकेवल सुरक्षा बलू की moment होती है बलके आप देख सकते हैं यहाँ पर आम वाहन, ट्रक्स इस तरह की moment भी होती है और इस हाइवे पर इस 300 किलो मीटर के हाइवे पर छोटी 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 लेंज है छोटी छोटी बाइ लेंज है छोटी छोटी गलियां है जहां से आना बहुत आसान है तो ये कही न कहीं सुरक्षा बलों के लिए चिनोती है क्योंकि जिस तरह का 300 किलो मीटर को गार्ड करना और इन चोटे-चोटे हाइवेज पर तैनाती करना इन चोटे-चोटे गलियों को इन चोटे-चोटे लेंज को रोकना अपने आप में एक बहुत बड़ी चुनोती है जिसके लिए जम्मू कश्मीर पुलिस तयार है साथ मैं कुम-कुम आपका दूसरा सवाल भी लूगा लगातार जम्मू में जो किस्तुवाड का जिला हो जहां पर अभी हाली में किलिंग हुई 9 अप्रेल को और उसके बाद जिस तरह से बनी हाल में एक जो आतंक्यू ने कोशिश की थी CRPF कॉनवाई को हमला बनाने की कही न कहीं अब मनशा आतंक्यू की साफ है क्योंकि जिस तरह के चुनाओ है चुनाओ हो रहे हैं उन चुनाओ में कहीं खलल डाली जाए कहीं न कहीं डर और देशत का माहुल क्रियेट किया जाए ताकि लोग मद्दान केंद्रों से दूर रह लोग जिस तरह से इस डर और खौप के बावजूद निकल रहे हैं और मद्दान कर रहे हैं ये कहीं न कहीं आतंक्यू के मूपे बड़ा तमाचा है कुमकुम सेवाए बंदें इसलिए फोन पर आसिफ हमारे साथ जुड़े हैं आसिफ स्पेसिफिक अलर्ट था सुभा का वो वक्त निकल गया है तो फिर ये जो अलर्ट कहा गया है कितना और लंबा चलेगा और जो हाई सिक्योरिटी सुरक्षा बढ़ानी की बात कही गई अभी कितने घंटे और हो सकती है वहाँ पर कुम कुम देखिये जो स्रीनगर में स्पेसिफिक अलर्ट था वो उसका समय नौ बजे तक रखा गया था हालांकि उसके बाद भी तक जो है अलर्ट के मोड में ही सुरक्षा बल रहे लेकिन आप जो हमारी अज़कारियों के साथ बात वी उन पर घंट रहे जो कि आप शुनाव भी तीन ओर होने है इसके चल के हुए हाई वे पर इलर्ट यारी रहे गाद है कि आने वाले दिनों में एक और सिदाही हमला पो तक का है एक और प्रवामा चैसी गटना हो तक नहीं और खास और वेपर ही निशाना बनाए जाएगा तरक् इसलिए इस हाइवे की तस्वीर बहतर तरीके से हम दिखा रहे हैं बहुत शुक्रिया आपका सिर्फ तमाम जानकारी की लगातार हम तस्वीरों में भी आपको दिखा रहे हैं इसलिए शायद बाइक के इस्तमाल का अलाट आया है